Hi friends, welcome back to my channel Everyday New. दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में हम लोग RRB GROUP D नई भर्ती के अपडेट के ऊपर। देखिए दोस्तों, एक नई NOTICE आई है रेलवे की तरफ से और एम्प्लॉयमेंट न्यूज में रेलवे मंत्रालय का एक नया दोस्तों NOTIFICATION जारी हुआ है। GROUP D नई भर्ती में ITI दोस्तों लागू कर दिया है और अब यहाँ पे कंफर्म एक तरह से हो चुके हैं। 23/11/2024 की दोस्तों अपडेट अभी लेटेस्ट वाली आ चुकी है। तो आइए इसके ऊपर पूरे डिटेल में हम लोग बात करते हैं और यहीं पे बात करेंगे जो लंबे समय से छात्र का इंतजार कर रहा है कि आखिर नई भर्ती की NOTIFICATION कब तक जारी हो जाएगी, तो इसके बारे में कि कब तक NOTIFICATION आ जाए, कब, कब से ऑनलाइन आवेदन शुरू हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, इससे पहले अगर आपको मॉक टेस्ट के लिए Testbook Pass Pro बाई करनी है तो देखिए अभी आपके लिए काफ़ी अच्छा अवसर है। ईयरली टेस्टबुक पास प्रो पे डिस्काउंट चल रहे हैं, जहाँ पे सिक्स नाइन्टी नाइन वाला मात्र आप लोग छः सौ पंद्रह रुपये में बाई कर सकते हो। वही बाई करते समय अगर कूपन कोड में टाइप करोगे एन ई डब्ल्यू न्यू तो एक्स्ट्रा आपको और ट्वेल्व परसेंट ऑफ मिल जाएंगे। इसके बाद जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम है, R R B, A L P, technician, junior engineer, R P F, इसी तरह से दोस्तों एन टी पी सी और GROUP D के सारे एग्जाम के आप लोग mock test, previous year question paper सब कुछ अवेल यहाँ पे कर सकते हो। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से चेक कर लीजिएगा और चाहो तो बाई करके इसका फायदा आप लोग साल भर के लिए उठा सकते हो। देखिए फ्रेंड्स, लेटेस्ट वाली एम्प्लॉयमेंट न्यूज में एम्प्लॉयमेंट जो NOTIFICATION आती है, इसमें दोस्तों एक नया NOTIFICATION आया है रेलवे रिक्रूटमेंट सेल की तरफ से, जो कि साउथ सेंट्रल रेलवे ने यहाँ पे NOTIFICATION डाला है। और ये अपडेट दोस्तों GROUP D की भर्ती के ऊपर है, जो कि खास करके यहाँ पे स्काउट्स एंड गाइड कोटा के थ्रू यहाँ पे भर्तियां निकलती है। डेट देख लीजिए, 23/11/2024 के डेट में ये अपडेट आया है लेटेस्ट वाली। और यहाँ पे खास करके दोस्तों एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को पूरी तरह से क्लारीफाई कर दिया है कि आखिर ITI लागू है या फिर नहीं है। तो आइए इसके ऊपर अपडेट देख लेते हैं और इसके बाद ओपन भर्ती जो GROUP D के सबसे ज्यादा छात्र वेट कर रहे हैं उसके बारे में भी डिटेल में जानेंगे कि आखिर उसकी भर्ती में इतनी लेट लतीफी हो क्यों रही है, कब तक NOTIFICATION आ जाएगा, अ, क्या भर्ती आ जाएंगी, कब से फॉर्म फिलअप शुरू होगा। तो देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए साउथ सेंट्रल रेलवे की तरफ से यहाँ पे, अ, स्काउट्स एंड गाइड कोटा के अंतर्गत एक NOTIFICATION मंगाई गई है जो जिसमें भर्ती ये लोग कराने वाले हैं और यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन के लिए बता दिया गया है। ठीक है, ये ओपन भर्ती नहीं है, इस बात का ध्यान दीजिएगा। बट क्वालिफिकेशन दोस्तों किसी पर्टिकुलर पोस्ट के लिए सेम होती है किसी भर्ती में, रेलवे की ही है। यहाँ पे ग्रुप सी की पोस्ट निकली है लेवल 2 के अंतर्गत, ठीक है। और यहाँ पे एस्टवाइल GROUP D, जिसको पहले GROUP D बोला जाता था, अभी ग्रुप सी के अंतर्गत डाला गया है, लेकिन अभी भी GROUP D ही बोलते हैं एक तरह से, लेवल 1 के अंतर्गत 12 पोस्ट यहाँ पे निकली है दोस्तों। और इसमें बात करते हैं खास करके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पे, तो ग्रुप सी वाले को तो छोड़ देते हैं, इसकी हम लोग चर्चा नहीं करेंगे। मेनली GROUP D पे ही यहाँ पे दोस्तों सबसे ज़्यादा है जो कि डिमांड है और छात्र भी इसी को जानना चाहते हैं। देखिए Erstwhile group D level one. साफ साफ रेलवे वालों ने ये एम्प्लॉयमेंट न्यूज में ऑफिशियल NOTICE में अब बोले हैं, for civil engineering, mechanical, electrical and signal and telecom department tenth pass plus national act apprenticeship certificate NAC granted by NCVT और टेंथ पास प्लस ITI. यानी मैक्सिमम जो पोस्ट ग्रुप डी की निकलेगी, खास करके सिविल इंजीनियरिंग वाली, मैकेनिकल इंजीनियरिंग के अंतर्गत, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के अंतर्गत, सिग्नल टेलीकॉम डिपार्टमेंट के अंतर्गत, सारे पोस्ट पे दोस्तों आपको tenth pass plus act apprenticeship रहेगा रेलवे से, तभी आप लोग एलिजिबल हो, या फिर टेंथ पास प्लस ITI आपके पास रहेंगे तब आप लोग एलिजिबल हो। इसके बाद ये लोग बोल रहे हैं फॉर अदर डिपार्टमेंट, यानी ये सब मेन डिपार्टमेंट को छोड़ करके अदर डिपार्टमेंट में मैट्रिकुलेशन टेंथ पास और ITI और इट्स इक्विवेलेंट और national apprenticeship certificate granted by NCVT. यानी दोस्तों अदर डिपार्टमेंट के लिए जैसे हो गया पॉइंट्समैन की पोस्ट होती है, ठीक है, ट्रैफिक डिपार्टमेंट के अंतर्गत, आपका मेडिकल डिपार्टमेंट के अंतर्गत, अ, हॉस्पिटल असिस्टेंट का पोस्ट आता है, गेटमैन का पोस्ट आता है ट्रैफिक डिपार्टमेंट के अंतर्गत, इस तरह से पोर्टर का जो पोस्ट आता है ट्रैफिक डिपार्टमेंट के अंतर्गत, हैमल का पोस्ट आता है। ये सब में बोला है कि अदर डिपार्टमेंट में जो सिर्फ दसवीं पास वाले भी छात्र रहेंगे वो भी यहाँ पे फॉर्म आवेदन कर सकेंगे। इन सब पोस्ट पे ITI वाले भी एलिजिबल रहेंगे, एक्ट अप्रेंटिस वाले भी एलिजिबल रहेंगे। और एनएसी एक्ट अप्रेंटिसशिप करते हैं वो एनसीवीटी से होता है, और ITI वाले जो छात्र हैं वो एनसीवीटी या एससीवीटी से करते हैं, वो दोनों ही एलिजिबल यहाँ पे होते हैं। तो यहाँ पे तो दोस्तों साफ साफ क्लैरिफाई कर दिया इस एम्प्लॉयमेंट न्यूज में ही रेलवे की तरफ से क्लियर कर दिया गया है कि जो आपका ग्रुप डी की नोटिफिकेशन में एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रहने वाली है, इसमें यहाँ पे नए रूल के ही अकॉर्डिंग रहने वाले हैं कि मैक्सिमम पोस्ट पे करीब करीब 80% से लेकर के 85% के आसपास पोस्ट ऐसे रहते हैं फ्रेंड्स, जो कि सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और सिग्नल टेलीकॉम डिपार्टमेंट का ही रहता है। तो इसमें से मैक्सिमम पोस्ट पे ITI एक तरह से लागू कर दिया, और वही कुछ पोस्ट जो बचेंगे पॉइंट्समैन, गेटमैन, हॉस्पिटल असिस्टेंट और पोर्टर का, सिर्फ 3-4 तरह के पोस्ट है, उसी में 10वीं पास वाले एलिजिबल यहाँ पे रखने वाले हैं। हालाँकि देखा जाए तो ये दोस्तों आपका जो नोटिफिकेशन है वो ओपन मार्केट वाली नोटिफिकेशन नहीं है, यहाँ पे दोस्तों आपका स्काउट एंड गाइड कोटा के अंतर्गत है, लेकिन यहाँ पे रेलवे की ही तो नोटिफिकेशन निकाली गई है ना ग्रुप डी के टर्म में। तो जब नई वाली रूल को लागू कर रहे हैं सारे के सारे स्काउट्स गाइड कोटा में, स्पोर्ट्स कोटा, सभी तरह की भर्तियों में, तो यहाँ पे दोस्तों ओपन भर्ती जो आपकी आने वाली है, ठीक है, बड़ी वाली भर्ती आने वाली जिसमें सब एलिजिबल होंगे, उसमें भी अब मान के चलिए कि आपका ITI लागू है। तेईस ग्यारह, तेईस नवंबर 2024 की खबर है दोस्तों, ये लेटेस्ट वाली कल ही की ये खबर है जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज में आई है। तो समझिए कि एक तरह से आपका ITI लागू रहने वाला है। तो ITI वालों के लिए तो बहुत ही अच्छी खबर है। पहले से ही मैं अपडेट देते आ रहा हूँ, कई बार जब जब अपडेट आई है दोस्तों आपको इन्फॉर्मेशन दिया हूँ कि ये इस बार ITI लागू करके ही मानेंगे और इसी तरह से नोटिफिकेशन में भी देखने को मिल रहा है। अब रही बात कि ओपन भर्ती वाली नोटिफिकेशन में ITI लागू रहेगी, तो फ्रेंड्स इसी के अकॉर्डिंग आपका उसमें भी लागू रहेगा, क्योंकि रूल एक पर्टिकुलर भर्ती के लिए सभी के नोटिफिकेशन में सेम टू सेम रहता है, तो ITI लागू होकर के ही नोटिफिकेशन आएंगे। रही बात की आखिर इतना लेट लतीफी हो क्यों रही है, कब तक नोटिफिकेशन आएगा, तो देखिए टाइम दिया था रेलवे वालों ने एम्प्लॉयमेंट सॉरी जो आपका एनुअल एग्जाम कैलेंडर आया था, तो ग्रुप डी की भर्ती के बारे में बोला गया था कि अक्टूबर से दिसंबर के बीच में आपके नोटिफिकेशन आएंगे। यानी दोस्तों चांसेस आपका दिसंबर दिसंबर तक तो है ही, ठीक है, बट अटकलें यही चल रही थी कि अक्टूबर तक आ जाए या नवंबर तक आ जाए और फॉर्म फिलअप की प्रक्रिया शुरू हो जाए। नवंबर पूरा का पूरा दोस्तों यहाँ पे, अक्टूबर पूरा का पूरा यहाँ पे खत्म हो गया, कुछ अपडेट नहीं आया। नवंबर में सिर्फ लास्ट वीक यहाँ पे बचा हुआ है, लास्ट वीक आपको पता होगा दोस्तों, तीन चार दिन पहले ही लोकल बंगाली वाली जो यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ थी उसमें एक खबर पब्लिश किया गया था कि पचास हजार प्लस जो है आपके पोस्ट आने वाले हैं इस बार ग्रुप डी में, और आपके जो भर्ती प्रक्रिया है वो दिसंबर माह में शुरू कर दी जाएंगे, ठीक है। बट हिंदी और इंग्लिश वाले एम्प्लॉयमेंट न्यूज में दोस्तों अभी तक कोई अपडेट नहीं आया, थर्ड वीक में कोई अपडेट नहीं आया। तो मान के चल सकते हो फ्रेंड्स कि अब अंतिम वीक में ही नवंबर में चांस है कि आपकी एम्प्लॉयमेंट न्यूज में नोटिफिकेशन आ सकती है ओपन भर्ती वाली। और ये तो कंफर्म मान के चलिए कि दिसंबर माह, दिसंबर माह में ही ऑनलाइन आवेदन शुरू होगा, ऑनलाइन आवेदन प्लस फुल नोटिफिकेशन दिसंबर माह में ही। तो पूरी तरह से अब दिसंबर में ही एक तरह से शिफ्ट हो गया है। हो सकता है कि लास्ट लास्ट ऑफ जो कुछ है बचा हुआ है लास्ट ऑफ नवंबर तक, अंतिम अंतिम नवंबर तक शॉर्ट नोटिफिकेशन जो होता है एम्प्लॉयमेंट न्यूज में वो यहाँ पे ये लोग जारी कर दे। तो अब ज़्यादा लेट लतीफी करेंगे नहीं मेरे अकॉर्डिंग। कुछ अगर वैकेंसी में दिक्कत हो रही होगी, किसी जोन वालों ने वैकेंसी अच्छे से नहीं दिया होगा या फिर लेट कर रहे होंगे तो वहीं पे चीज़ें अटकी होंगी, या फिर क्वालिफिकेशन का तो पहले से क्लैरिफाई ये लोग करके रखें, एज लिमिट का तीन साल का ये लोग छूट देने वाले हैं। तो रही बात तो सिर्फ पोस्ट को लेकर के ही कुछ ना कुछ दिक्कत हुआ होगा, इसलिए इतना लेट लतीफी चल रहा है, क्योंकि हर जोन से वैकेंसी का डेटा मंगाया जाता है, कभी कभी वैकेंसी का डेटा गलत भर के देते हैं, फिर से रिव्यू में भेजते हैं, फिर से गलत होता है तो दोबारा मंगाया जाता है। जब तक पूरे जोन की वैकेंसी नहीं आएगी नोटिफिकेशन जारी नहीं करते हैं रेलवे वाले। सारे जोन की वैकेंसी रहेगी रेलवे मंत्रालय के पास तभी जारी करते हैं। तो इसमें थोड़ा बहुत लेट लतीफी लग रहा होगा, लेकिन अब यहाँ पे मान के चलिए कि दिसंबर माह में ही ऑनलाइन आवेदन शुरू हो जाएगा और अंतिम of November, last of November तक चांसेस है कि आपका फुल नोटिफिकेशन आ जाए। और ITI वाले और नॉन ITI वाले का यहाँ पे क्लैरिफाई हो गया दोस्तों एक तरह से। अब मान के चलिए कि ITI यहाँ पे लागू करके ही नोटिफिकेशन है जो कि आपका जारी हो जाएगा। तो ये रही अपडेट। बाकी आपको क्या कहना है इसके ऊपर जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट में।